मुझे नमस्कार किसान भाईयों मैं कमल चोधरी आप सभी का स्वागत करता हूँ अभिन्नदन करता हूँ क्रसी एडवाईस चैनल पर किसान भाईयों आप जैसे कि मेरे पीछे देख रहे है प्याज की प्लांटेशन चल रही है तो भाई साब नमस्कार आपका सुम नाम बताए हमारे किसानों को मनहर नारायन पटेल तो आपके दिमाग में विचार केसे आया कि मुझे इस साल भी प्याज लगाना है कि अध़को यह तो सर के खेती किसान है अपन तो हर चीज बोते हैं आज भी डॉट कुछ नी मिला उसके बाद भी रिक्स लिया आपने इस बार भी लगा रहे हैं कि कुछ मिले तो यह पिछले चार साल से लगा रहा है तो चार सालों में आप दोनों सीजन में लगाते हैं दोनों सिजन में लगाते हैं तो बराबर उतपादन होता है भाव की क्या संभावना रहती है यह जो फनकी ज्यादा निकलती अच्छा जो फनके सीजन में लगाते और गर्मे में जिसकी हर्वेस्टिंग होती है तो उत्पादन आपका खरीफ सीजन में अभी जो लगा रहे हैं और इसका जब हर्वेस्टिंग होगा उत्पादन कम होगा और भाव की क्या संभावनाई रहती है यही रहेगा इसका 15-17 रूपई 15-17 रुपए के आसपास में अभी मिलेगा और जब गर्मे में आपके हर्वेश्ट होती है प्याज उस समय उस समय तो साथ से आठ था भाव इस साल तो पर आप देखते हैं इस साल क्या रहता है तो उत्पादन अभी जो बारिस का लगा रहे हैं इसका कितना कुंटल आता है प 50 से 80 कुंटल निकलता है तो इसमें आपको मुनाफ़ा होता है कि नहीं होता है भाव अगर मिलता है तो होता है भाव यदि मिल जाता है तो होता है तो पिछले सालों में आपने जो लगाया था उसका कैसा अनुभाव रहा आपको उसका उत्पादन बहुत बढ़िया था ले रहती हैं तो अभी पिछले सिजन में भी आपने प्याज लगाया था गर्मी में जो हर्वेस्ट वह वाला लगाया था ना तो वो बेचा की रखा हुआ है तो अभी इस्टोर है किता कुंटल है वो किसान भाईयों इतनी रिस्क होने के बावजूद भी हमारे मनोर भाई पटेल ने इस बार और निर्णाई लिया कि मुझे हार नहीं मानना है तो हम आगे आपको नर्शरी प्रबंदन के बारे में जानकारी देंगे बने रही है तो मनोर भाई आपने जब नर्शरी में बीज क अधिया, शिड़काओं करा था तो सीठ रिटमेंट करा था इसके बारा था मगरे कि सा nih का उसके बाद में ऊसके बाद में लिए जब बिज का हो गया था हाँ और यह कीट जो जमीन कीट रहते हैं उनसे भी प्रब्लम होती है कि हमारे पुदे कहीं कहीं कटे हुए मिल रहे हैं या इल्लियों का उस पर आसर है तो उसके लिए कौन सा मोलीकुस उप्योग करा था उसके बाद में खरपतवार की समस्य भी आई होगी इसमें गोल डाला था किती बार लिया था उसको दो बार लिया था तो हमारा जो पहला इस्प्रे हुआ था खरपतवार ना सकता वो कितने दिन बाद हुआ था वो डाला था मैंने 17-18 रोज में 17-18 दिन की अवस्था में जब पहुदा हो जाता है उस इस्थिति में आपके आँ खरपतवार भी दो से चार पत्ती के बीच में रहते हैं उस टाइम में हम खरपतवार ना सकता उपयोग इसमें कर सकते हैं और दूसरा इस्प्रे आपने फ्रेंटा रहती है, इसकी रहती है 49-50 के बीच में हम कभी भी इसका प्लांटेशन कर सकते हैं, मैं देख रहा हो कि आपके खेत में आदे खेत में दो प्लांटेशन हो चुका है और आदे में प्लांटेशन चल रहा है तो इस plantation के लिए भी आपने कुछ treatment का कुछ सोचा था कुछ करा था क्या तो क्या लिया था उसमें तीन बोरी शुपर हां एक पोटास और एक बोरी डेपी अच्छा उसके साइड में जैसे जमीन के कीट रहते हैं दिमक रहती है या तो वाइड गरब रहता है उसके लिए भी आपने कुछ लिया था इंसेक्टिसाइड का उसमें दस किलो लिया है और सलफर कुछ ऐसा फंजिसाइड सलफर इसमें आप डालेंगे अच्छा यह जब अपनी सिचाई हो जाएगी जब यह भार आ जाएगा उस वक्त अपन उसमें फंजिसाइड उचित मात्रा म में देंगे जरौत के अनुसान हाँ तो मनोहर भाई यह जैसे हम देख रहे हैं कि आपके प्लांटेशन के लिए आप उदे को उखारने की प्रक्रियाश जारी है तो इसके उप्चार के लिए भी आपने कुछ सोचा था है क्या यह कर रहे हैं अच्छा यह दिख रहा है तो इसमें यह कौन सा फंजिसाइड है करबंडेजिम और मेंकोजेव हैं तो हमारी बहुत सारी कमपनिया यह बताती है कि इनका घोल बनाई है और उसके बाद में उसमें प्लांट्स को डूबो लीजिए उसके बाद में उसका प्लांटेशन कीजिए तो आपने वो तरकिप क्य अच्छा मतलब यह की मजदूर जब लगाते हैं उनके हाथ में जब प्लांट्स जाते हैं एक खटा बंच जाता है तो गिला होने के कारण और चूंकि हाथ से रूप चुपाई हो रही है तो उनके हाथ गंदे हो जाते हैं कि चड़ भर जाता है यही आप कहना चाह रहे हैं तो यह जो लगा रहे हैं उसके बाद में हमारा सिचाई का साधन आपके हां कौन-कौन सा है अभी तो रेन पाइप चल रहे हैं अच्छा उसके बाद इसको फ्लेट पानी चलाएंगे तो यह आपने जो यह दिसा इसकी लगाई है प्लांट्स को जो लगाया है वो विप्रि इसको अगर खड़ा लगाएंगे तो इस तरीके से यदि चोपेंगे खड़े लगाएंगे तो इसमें दिक्कत आ सकती है अपका यह कहना है इसलिए आपने इसका मूमेंट इस दिशा में कराएं पानी इधर से आएगा है ना और इधर से आएगा तो यह स्वता ही यह पाउदा अपनी यथा इस्तिती में खड़ा हो जाएगा अच्छा तो पाउदा एक बार खड़ा हो चुका है तो उसके बाद में फिर हर्भी साइट का वीडी साइट का उप्यों करना पड़ता है इसमें कि नहीं करना है कि हमारी फसलों को या हमारे प्लांट्स को किसी प्रकार का पानी का जो भाव होता है नाली में वो कभी कम ज्यादा में कभी कम मात्रा में यदि होता है तो उसमें पोद बहने की समस्याओं का सामना किसान भाई को करना पड़ता है इसलिए सबसे उचीत यदी उपाय है त वह क्यारी सिस्टम से उसका पलेवा कर सकता है साथ में हमारे और भी किसान भाई है जिनके यहां नरसरी में पहुद तैयार है और अभी लगाने का समय नहीं हुआ है तो वह भी इनकी मदद करने के लिए यहां पर उपस्तित है तो भाई साब आपका नाम कि हमारे किसान भाई हो को बताने का कश्ट करें जग्दीस है अपना नाब जग्दीस है आप भी प्याज की खेती करते हैं तो किते साल से ऑपCar साल हैं तो इस बार भी आपने लगाई है अभी लगा ओंगा चार रोज बाद में लगाएंगे मतलब कितने एकड़ का लगाने का प्लान एक एकड़ का लगाएंगे तो और आपके हैं भाई साब आपका सुब नाम क्या लिखते हैं प्रकास आगे प्रकास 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 आप भी प्याज की खेती करत तो इनके हैं आना जाना होता रहता है इसलिए आपका हो गया है कि मुझे भी लगाना चीए तो जैसे मनहर भाई रिस्क लेके कि तीन साल से आज उनका चौता साल है फिर भी खेती कर रहे हैं तो आपने यह वुचित निर्णाई लिया तो क्या संभावनाई लगती है आपको फाइदा होगा कि नहीं होगा अब कर फाइदा हो जाता है तो देखा किसान भाईोओ हम आरे ही हाँ जो तीन चार साल से किसान भाई खेती करते आ उनकी सीख आसपास के उनके पड़ोसी किसान भाईयों ने भी ली और उनकी भी इच्छा सकती जागरत हुई कि जब ये लगा सकते हैं और कभी फाइदा कभी नुकसान उठा सकते हैं और फाइदा जब होता है तो बहुत ज्यादा मातरा में होता है कि आपके दो साल का यदी दो सीजन का आपको यदी घाटा यदी खेती में हुआ है इसके उत्पादन में प्याज के तो उसका मुनाफ़ा एक फसल यदी आती है तो एकी सीजन में उससे चार गुना ज़्यादा उत्पादन और उसका भाव दे कर चला जाता है तो किसान को खेती का लाब का धंदा प्याज की खेती बार बार करने की इच्छा सक्ति उसकी बढ़ती जाती है आप सभी को नमस्कार और आप प्याज की खेती अच्छी करते हो हमारे मनोर भाई के साथ में रहते हो तो आसा मुमीद करता हूं कि आप अच्छी फसलेंगे अच्छी मेहनत करेंगे और बाजार में म